Hello and welcome to Physics Ka Doctor. मेरा नाम है डॉक्टर घनश्याम तेजानी और चलिए शुरू करते हैं class 11 chapter number 3 motion in a straight line और JEE NEET unit number 2 kinematics. और Kinematics का जो फर्स्ट टॉपिक है वो है Motion In a Straight Line. ये वाला हमारा सेशन नंबर 4 है। इससे पहले सेशन नंबर 1 में हमने क्या Kinematics है उसके बहुत सारे एग्जाम्पल्स लिए थे और specially distance and the displacement उसमें क्या डिफरेंस होता है और उसके काफ़ी एग्जाम्पल सॉल्व किए थे। सेशन नंबर 2 में हमने velocity एंड द स्पीड उसमें काफ़ी डिटेल्ड एग्जाम्पल लिए थे और काफ़ी एग्जाम्पल सॉल्व भी किए थे। उसके बाद सेशन नंबर 3 उसमें हमने Motion वाला पार्ट लिया था, लेकिन हॉरिजॉन्टल Motion का पार्ट लिया था, उसमें Gravity कंसिडर नहीं की। हालांकि एक एग्जाम्पल था उसमें, वहां पर हमने Gravity का एक पार्ट लिया था। और ये सेशन नंबर 4 है, ये स्पेशल Motion under Gravity ये वाला पार्ट करेगा कवर। Motion under Gravity सबसे फेवरेट टॉपिक है JEE और NEET में। सबसे ज़्यादा maximum chances motion under gravity के क्वेश्चन आने के होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, Motion under Gravity का लेते हैं। तो हमने इससे पहले एक्सेलरेशन का जो भी इक्वेशन था वो सिमिलर इक्वेशन यहाँ पर आपको यूज करना है, नया इक्वेशन आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है। तो वही ले लेते हैं पहले, consider the motion of a body with uniform acceleration. यहाँ पर जो जी है उसका हम सिंपली पहले ये वाला ही पार्ट लेंगे। अगर कोई बॉडी पोजीशन ए से पोजीशन बी तक जाती है, ठीक है, तो उसका इनिशियल velocity, हमेशा इनिशियल velocity u काउंट करेंगे और फाइनल velocity है वो v कंसिडर करेंगे। और इसके बीच में, इसके बीच में जो भी टाइम लगता है उसको हम t करेंगे काउंट। वर्टिकल Motion हो या हॉरिजॉन्टल Motion हो, उसमें इक्वेशन में दूसरा कुछ चेंजेस नहीं आएगा।
एज्यूम करते हैं Uniform Acceleration. एक्सेलरेशन क्या है? We know the acceleration is equal to change in the velocity divided by change of time. Change of velocity कहां से? Final velocity v minus initial velocity u, और उसके बीच में जो टाइम लगा है वो t। उसके बाद इसको याद रख लेंगे हम फॉर्मूला नंबर वन, और यहाँ पर एक्सेलरेशन है वहां पर g आ जाएगा। कैसे आएगा वो मैं डिस्कस करूंगा, आप टेंशन मत लीजिए। अलग से फॉर्मूला याद रखने की जरूरत नहीं है, अलग से फॉर्मूला इसका याद मत रखो, क्योंकि अलग से फॉर्मूला अगर सब चीज़ों को याद रखने लगोगे तो इतने सारे फॉर्मूला हो जाएंगे कि कंफ्यूज हो जाओगे। उसके बाद है डिस्प्लेसमेंट एस का हमें इक्वेशन पता ही है, v is equal to क्या है, s बाई टी, तो वहां से मिल जाएगा हमें। Displacement is equal to average velocity multiply by time, s is equal to v average velocity v plus u divided by t two. अब यहां से जो इक्वेशन हमने मिला था, यहां से जो इक्वेशन मिला है, ठीक है, तो जो v की वैल्यू यहां पर मिली है हमें फर्स्ट इक्वेशन में, यहां पर v की वैल्यू डायरेक्ट रख दो तो आंसर आ जाएगा। यहां पर रखा v की value u plus at plus u, क्या हुआ, s is equal to u t plus one half a t square. तो यहां पर जो फॉर्मूला हमें मिला है s is equal to u t plus one half a t square, ये हो गया हमारा इक्वेशन नंबर टू। उसके बाद हमें पता ही है t is equal to v minus u by a, यहां से था, तो उसमें से t की वैल्यू यहां पर रख दीजिए, तो और एक इक्वेशन मिल जाएगा v square minus u square is equal to two a s. ये तीन फॉर्मूलाज यहां पर आपको याद रखने हैं, तीन फॉर्मूलाज यहां पर याद रखने हैं। Motion under Gravity में, Motion under Gravity में एक्सेलरेशन जो होता है वो होता है जी, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन। अब जी दो पॉसिबिलिटीज होती है, या तो जी हो जाएगा पॉजिटिव या जी हो जाएगा नेगेटिव। यहां पर दो पॉसिबिलिटीज आती है, एक होता है जी हो जाएगा पॉजिटिव या तो जी हो जाएगा नेगेटिव। अब कैसे है? अब न्यूटन जब एप्पल के नीचे बैठा था और पेड़ जब ऊपर से पेड़ में से एप्पल जब गिरा तो क्या हुआ?
जब यहाँ से एप्पल ऊपर से नीचे गिरा तो यहाँ से अर्थ में से ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से नीचे आया और उसका जो एक्सेलरेशन था वो था जी। तो कोई भी चीज ऊपर यहाँ से velocity is equal to zero से शुरू हुई थी और यहाँ से वेलोसिटी कुछ प्लस हो गई। तो इस केस में जब भी जब भी ऑब्जेक्ट ऊपर से नीचे गिरता है तब ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन पॉजिटिव लेना है। समझ में आया? जब भी कोई भी ऑब्जेक्ट ऊपर से नीचे गिरता है तो वेलोसिटी में एडिशन करता है, वो बेनिफिट देता है, तो क्या होगा, ग्रेविटेशनल हमेशा प्लस लेना है। और दूसरे केस में अगर हम बॉल, कोई भी बॉल हो हमारे हाथ में, ऊपर थ्रो करते हैं तो क्या होता है, इनिशियल वेलोसिटी चलिए कुछ है टेन यूनिट है, ऊपर जाने के बाद यहाँ पर स्टॉप हो जाता है, जीरो हो जाता है और नीचे फिर आता है। मतलब जब भी हम कोई भी बॉल ऊपर उछालते हैं तो ग्रेविटी नीचे तरफ खींचती है और जो उसका एक्सेलरेशन होता है, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन, वो नेगेटिव बनता है। मतलब जब भी कोई भी ऑब्जेक्ट ऊपर जाता है, कोई भी ऑब्जेक्ट ऊपर जाता है तो उसका ग्रेविटी नेगेटिव काउंट करना है, और जब भी ऑब्जेक्ट नीचे आता है तो ग्रेविटी पॉजिटिव काउंट करना है। खास याद रखना है। तो क्या सीखा हमने, जब भी ऑब्जेक्ट नीचे की तरफ जा रहा है तब acceleration is equal to G हो जाएगा, अगर ऑब्जेक्ट ऊपर जाता है तो acceleration is equal to minus G हो जाएगा। अलग से फॉर्मूला यहाँ पर जी लगाकर फॉर्मूला याद रखने की कोई भी जरूरत नहीं है। ज्यादा फॉर्मूलाज मत याद रखो, जितने ज्यादा फॉर्मूलाज याद रखने की कोशिश करोगे उतना ज्यादा प्रॉब्लम होने के चांसेस है। चलिए आगे बढ़ते हैं। So for the upward movement हमने क्या कंसिडर किया है, एक्सेलरेशन जो होता है, ऑब्जेक्ट यहाँ से शुरू जो हो रहा है, यहाँ से शुरू होकर ऊपर की तरफ जा रहा है, तो इनिशियली एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन क्या करना है, नेगेटिव जी काउंट करना है। अब इनिशियली कितनी है velocity, u is equal to u metre per second. जब सबसे ऊपर पहुंचेगा तो v is equal to कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो इस केस में हमें कितनी मैक्सिमम हाइट कवर हो रही है और कितना टाइम लग रहा है, वो दोनों चीजें ढूंढनी है। चलिए शुरू करते हैं। कौन सा इक्वेशन काम लगेगा? सबसे पहला v is equal to u plus a t वाला इक्वेशन काम लगेगा, क्योंकि यहाँ पर फाइनल वेलोसिटी दी गई है जीरो, इनिशियल दिया गया है u, एक्सेलरेशन, यस पता है हमें माइनस जी, क्योंकि वो ऊपर जा रहा है ऑब्जेक्ट, और t हमें चाहिए। चलिए ढूंढते हैं। तो v is zero, u is u, ये हो जाएगा माइनस जी और t is equal to u by g, t is equal to initial velocity divided by g, सही है। और क्या है दूसरा ढूंढना है s। अब हमें t तो मिल गया यहाँ से, दूसरा इक्वेशन पकड़ो या तो तीसरे ले लो तो भी हो जाएगा। V स्क्वायर यहां से स्टार्ट करते हैं, initial is u, final is v। अब यहां से चाहिए s और s हो जाएगा यहां पर h। V कितना है, फाइनल वेलोसिटी, फाइनल वेलोसिटी यहां पर आ जाएगी जीरो, इनिशियल u ऊपर जा रहा है मतलब g is equal to, यहां पर g नेगेटिव हो जाएगा और s is equal to h। सारी वैल्यू यहां पर रख दीजिए, सारी वैल्यू यहां पर रख दीजिए, तो h हो जाएगा यहाँ पर u square by two g, h is equal to u square by two g, initial velocity divided by two g. उसके बाद क्या चाहिए, टाइम रिक्वायर्ड फॉर डिसेंडिंग। ऊपर से अब नीचे भी तो पत्थर गिरेगा, तो ऊपर से अब शुरू होता है, यहां से u is equal to zero और यहां पर कुछ एज्यूम कर लेते हैं वेलोसिटी v फाइनल जब स्ट्राइक होगा तब, डिस्टेंस तो वही होगा, टाइम कितना होता है वो देखते हैं, टाइम टी टू। इक्वेशन पहला वाला काम लगेगा, v is equal to u plus a t. V ऊपर से शुरू कर रहा है तो u जीरो हो जाएगा, v हमें ढूंढना है, v2 हो जाएगा a। अभी इस केस में अगर बॉडी नीचे आ रहा है तो acceleration capital G sorry G positive हो जाना चाहिए। चलिए वैल्यू रखते हैं, क्या होता है, u is equal to zero plus g by g t two और t is equal to u g। अब आप देखो तो ऊपर नीचे कुछ फर्क नहीं है, बॉडी जितने टाइम में ऊपर जाती है रिटर्निंग में भी वही टाइम लेगी, t one is equal to t two. खास याद रखना ये चीज। उसके बाद देखते हैं, उसके ऊपर आ गया तो निकाल देते हैं। डाउनवर्ड मूवमेंट ले लिया हमने ऑलरेडी। हाइट कितना होगा, हाइट कितना होगा वही वैल्यू रख देते हैं, राइट। तो जो भी हाइट है s is equal to h, height तो वही है ना, हाइट में कहाँ डिफरेंस है, s is equal to h u square by two g, यहाँ पर वैल्यू रख देते हैं v square minus u square is equal to two s, और यहाँ पर वैल्यू रख दीजिए। ऑब्जेक्ट ऊपर से शुरू कर रहा है, नीचे जा रहा है, इनिशियल वेलोसिटी जीरो, फाइनल पता नहीं हमें, ढूंढ लीजिए एस डिस्टेंस कितना ट्रैवल किया वो हमें मिल गया है, वैल्यू रख दीजिए और क्या आएगा v two is equal to U. मतलब जो फाइनल जो वेलोसिटी हमें ग्राउंड पर स्ट्राइक हुई वो यहाँ पर वही आएंगी। फिर से एक बार रिपीट करता हूँ, यहाँ से ग्राउंड से ऑब्जेक्ट ऊपर गया, ऊपर गया तो u सबसे ऊपर गया तो वेलोसिटी यहाँ पर जीरो हो गई। H हमें मिला था रिटर्न में, वही h ट्रांसफर होगा। यहाँ पर जो फाइनल वेलोसिटी आएगी वो हमेशा जो इनिशियल यहाँ से जब भी ऊपर पत्थर उछाला वो ही आएगा, और जो टाइम नीचे आने के लिए जितना लगता है उतना ही टाइम ऊपर जाने के लिए भी लगेगा। खास ये चीज़ याद रखनी है क्योंकि बार बार कैलकुलेट नहीं करना है ये चीज़ें, याद रखोगे तो फटाफट इसका आंसर मिल जाएगा। चलिए क्वेश्चन शुरू करते हैं। क्या है question? Question number two, a small steel ball is shot vertically upward. अब एक बॉल है उसको वर्टिकली ऊपर की तरफ थ्रो किया है from the top of the building. यहाँ पर कोई बिल्डिंग था उसके ऊपर खड़ा है और बिल्डिंग की हाइट दी है 25 मीटर। अब यहाँ से बॉल को ऊपर थ्रो किया है और इनिशियल वेलोसिटी कितना है यहाँ पर, यहाँ से बॉल स्टार्ट किया है 18 मीटर पर सेकंड यहाँ पर है। अब क्या ढूंढना है, in what time, in what time ball will reach the maximum height. यहाँ सबसे ऊपर कितने टाइम में पहुंच जाएगा, तो टी ढूंढना है। मतलब सबसे ऊपर पहुंचेगा तो क्या होगा, वेलोसिटी जीरो हो जाएगी, सही है। तो ये वाला मिल जाएगा। फिर क्या लिखा है, how high above the building will be the ball rise. यहां से कितना ऊपर जाएगा जब वेलोसिटी जीरो होगी, दूसरा भी मिल जाएगा, सही है। Then compute the velocity when velocity with which it will strike the ground. अब यहां से ऊपर से शुरू करेगा, नीचे बॉल आएगा तो ग्राउंड पर कितनी वेलोसिटी लगेगी। तो खास याद रखिए आपको ड्राइंग बनाना पड़ेगा, इसमें से अगर ड्राइंग आप बना पाओगे तभी इसका सॉल्यूशन निकाल पाओगे। तो क्या है, बिल्डिंग है 25 मीटर की बिल्डिंग है, उसके ऊपर एक पर्सन है, ऊपर से यहाँ से स्टोन ऊपर या तो बॉल ऊपर की तरफ फेंका। इनिशियल जो स्पीड है इसके यू बोलेंगे हम, कितनी है 18 मीटर पर सेकंड। जब सबसे ऊपर बॉल पहुंच जाएगा तो क्या हो जाएगा, उसकी स्पीड हो जानी चाहिए जीरो, उसकी स्पीड हो जानी चाहिए।
जीरो, और यहाँ से ऊपर तक पहुँचने के लिए हमें ढूंढना है time t as well as height h, ये दोनों ढूंढना है। चलो ढूंढते हैं। यहाँ से v is equal to u plus a t, सबसे पहला इक्वेशन देखते हैं काम लगेगा कि नहीं लगेगा। सबसे पहले हमें टाइम ढूंढना है, तो यस टाइम ढूंढना है। यस, इनिशियल वेलोसिटी दी है क्या? बिल्कुल दी है। फाइनल वेलोसिटी दी है? बिल्कुल दी है। सर आप उल्टा क्यों बोल रहे हो? इसको बोलते हैं इनिशियल वेलोसिटी और इसको बोलते हैं फाइनल वेलोसिटी। समझ रहा है ना तू? हाँ तो याद रख, इसलिए मैंने उल्टा बोला था। दूसरा इक्वेशन, राइट, ये तो हमें पता है, ये वाला इक्वेशन, पहला इक्वेशन काम लग जाएगा। अब बॉडी जो है ऊपर की तरफ मूव हो रही है, मतलब एक्सेलरेशन क्या होगा? माइनस जी होना चाहिए। एक्सेलरेशन क्या होगा? Minus g. Initial velocity 18 metre per second, final होगा जीरो। रख दीजिए यहाँ पर v is equal to u plus a t, v u a t, a is equal to minus g, तो कितना होगा? टाइम हो जाएगा 1.8 सेकंड, 1.8 सेकंड में ऊपर बॉल चला जाएगा। दूसरा क्या ढूंढना है? हाइट ढूंढनी है, कितना है कितना है कितना है कितना है, या तो एक इक्वेशन आएगा या तो एक इक्वेशन आएगा। वेलोसिटी दोनों दी है तो ये पकड़ लो दूसरा equation. Initial velocity 18, final velocity कितनी दी है? जीरो। यहां से मिल जाएगा हाइट, कितना कवर करेगा? 16.2 मीटर कवर करेगा सर जी। ग्रेट। अब यहां से डाउनवर्ड, यहां से डाउनवर्ड Motion शुरू होगा तो जो एक्सेलरेशन है वो माइनस जी नहीं होगा, प्लस जी हो जाएगा। तो acceleration is equal to plus g. अब इनिशियल वेलोसिटी जो हो जाएगी जीरो और फाइनल वाली हमें ढूंढनी है। फाइनल वाली अगर यहाँ तक होती तो तो कोई प्रॉब्लम नहीं था, वही होती इनिशियल वाली, लेकिन यहाँ नीचे आती है तो अलग वेलोसिटी होती है। चलिए ढूंढते हैं क्या है। ऐसा हमें चाहिए, इक्वेशन है, टोटल डिस्टेंस यहाँ पर जो ट्रैवल करेगा वो h प्लस ट्वेंटी पे हो जाएगा। यहाँ पर t टाइम भी ढूंढना है, चलिए बढ़िया है। तो v square is equal to u square, v square minus u square is equal to a s, सही है। V v v कितना है, यहाँ से फाइनल ढूंढना है। U कितना है, जीरो है। S कितना है, h प्लस ट्वेंटी फाइव है। रख दीजिए सारी वैल्यू, वैल्यू काहे नहीं रखते हो सारी। तो v फाइनल वेलोसिटी जब ग्राउंड पर स्ट्राइक होगी तो कितना होगा, 27.7 मीटर पर सेकंड, 27.7 मीटर पर सेकंड। T नहीं ढूंढना था, यहाँ पर v ढूंढना था।
अगर क्वेश्चन में पूछा होता कि टी भी ढूंढना है, टोटल कितना टाइम होता है, तो क्या करोगे? तो क्या हाँ, सर पूछा है यहाँ पर, कहाँ पूछा है? ये पूछा है। हाँ तो अभी तो लिखा है यहाँ पर कि टी भी तो हमें ढूंढना है। चलिए ढूंढते हैं और क्या क्या लिखा है, टोटल टाइम। टोटल टाइम चाहिए तो ऊपर के नीचे का टाइम ढूंढ लेते हैं। V is equal to U plus A T, ऊपर से शुरू करता है 27.7, U 0, acceleration positive, T two time 2.7, सही है। अब टोटल टाइम ढूंढ लेते हैं। अब यहां से जब शुरू किया था तो ऊपर तक कितना टाइम लगा था सर जी? 1.8, सही है। अब ऊपर से जब शुरू किया नीचे तक पहुंचे तो कितना टाइम लगा? टाइम लगा 2.77, तो टोटल कितना हुआ 4.57 में सेकंड। सही जवाब है, सही जा रहे हो। दूसरा क्वेश्चन पकड़ते हैं। Question 3, from the top of the building 40 metre tall, यहां पर तो 40 मीटर की बिल्डिंग दी गई है। अब बॉल थ्रोन vertically अपवर्ड, यहां से बॉल अपवर्ड दिया है 10, बिल्डिंग का हाइट है 40, with a velocity minus ten, sorry plus ten metre per second. सबसे पहले क्या है, after how long will the ball take to pass to the point from where it was projected. मतलब यहां से जब हमने शुरू किया था बॉल ऊपर जाएगा फिर यहां से नीचे आएगा, तो इसमें कितना टाइम लगेगा वो चाहिए। सही है, सही है। फिर क्या है, after how long will it hit the ground. अब ऊपर यहां से नीचे शुरू करेगा, ऊपर जाएगा फिर ग्राउंड पर हिट करेगा, तो कितना टाइम चाहिए वो दिखाए। और व्हाट विथ व्हाट वेलोसिटी, यहां से नीचे आएगा तो वेलोसिटी भी तो क्या होगी वो भी तो चाहिए। अब इस आगे के क्वेश्चन इसमें ज़्यादा कुछ फर्क है नहीं, फिर भी सॉल्व कर लेते हैं, चलो आपकी खुशी के लिए। V is equal to U plus A T, जब बॉडी ऊपर मूव करती है फर्स्ट कंसिडर करते हैं तो एक्सेलरेशन क्या होगा, माइनस जी हो जाएगा। सही है। सबसे पहले यहां से बॉल को फेंकते हैं ऊपर तो क्या है, initial velocity 10 metre per second, और जब ऊपर पहुंचेगा तो कितना होगा, जीरो हो जाएगा। सही है, इक्वेशन पकड़ो ऊपर वाला, सबसे पहले वाला, और उसमें से टाइम ढूंढ लो कितना हुआ, टाइम मिलेगा 1 सेकंड, 1 सेकंड, 1 सेकंड।
तो यहाँ से नीचे से ऊपर तक का टाइम हुआ वन सेकंड, तो ऊपर से नीचे का टाइम कितना होना चाहिए? अभी तो देखा सर के डबल होना चाहिए, तो लिख लो भाई डबल होना चाहिए तो डबल लिख लो, डबल लिख लो, तो हो जाएगा दो सेकंड, दो सेकंड, बाईस सेकंड नहीं दो सेकंड हो जाएगा। टू मल्टीप्लाई बाय टू है दो सेकंड। अब यहाँ से कंसिडर करते हैं डाउनवर्ड मूवमेंट, यहाँ से नीचे जाता है तो क्या होता है? Acceleration is equal to positive g, right. Initial velocity, अब पूरा हम काउंट करते हैं यहाँ से तो क्या होगा वो भी देख लेते हैं ना। फाइनल वेलोसिटी v2 हमें चाहिए, डिस्टेंस कितना ट्रैवल करना है एस, और यहाँ से डिस्टेंस ट्रैवल करना है, हमने पता है v यहाँ से लेना है टेन मीटर पर सेकंड, क्योंकि यहाँ तो यहाँ मिल गया वन सेकंड प्लस वन सेकंड, अब यहाँ से तो चाहिए तो यहाँ से पकड़ो s is equal to U T, distance कितना ट्रैवल करेगा फोर्टी, यहाँ से नीचे जाएगा फोर्टी ट्रैवल करेगा। इनिशियल वेलोसिटी यहाँ पर जो अपवर्ड जो वेलोसिटी होगी वही नीचे जाने की वेलोसिटी, यह पॉइंट से वही होगा वेलोसिटी, ये दोनों इक्वल हो जाएगा। तो इनिशियल वेलोसिटी यहाँ पर टेन आ जाएगी, एक्सेलरेशन तो पॉजिटिव हो जाएगा, नीचे जाएगा तो जी पॉजिटिव हो जाएगा, और टी हमें ढूंढना है, इक्वेशन बना लो, इक्वेशन बना लो, इक्वेशन बना लो, इक्वेशन बना लो, तो यहाँ पर आ जाएगा t minus four, t plus four, t is equal to four, t is equal to minus, minus में टाइम टाइम नहीं होता है, प्लस ही होता है टाइम हमेशा। तो टी टू पहले आया था दो सेकंड, अब आया चार सेकंड, तो टोटल हो गया छः सेकंड, टोटल हो गया छः सेकंड। ग्रेट। अब चाहिए वेलोसिटी, वही है सारी वैल्यू यहाँ पर रख दो वेलोसिटी के लिए। यू यहाँ से दस से शुरू करेगा, यहाँ से दस से शुरू करेगा, नीचे जाएगा, बिल्डिंग चालीस मीटर की है, रख दो, क्या हो जाएगा नाइन हंड्रेड और आ जाएगा thirty metre per second, thirty metre per second. अब इसको अलग अलग तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, यहाँ से भी वेलोसिटी काउंट कर सकते हैं, इनिशियल स्टेज यहाँ से भी काउंट हो सकता है, इनिशियल यहाँ से भी काउंट हो सकता है, कहीं पर से भी काउंट कर सकते हो, आंसर वही आएगा। हम सभी स्टेज की अलग अलग लेंगे। तो सबसे पहले इसके आगे का एग्जाम्पल था, यहाँ से लिया था, फिर ऊपर से लिया था, अब ए वाला एग्जाम्पल है यहाँ से लिया था। अब आगे देखते हैं, सबसे पहले वाला लेते हैं। अब है question number four, if a stone falls past a window of 2.5 meter height in half a second, find the height from which stone fell.
अब यहाँ से कहीं से ऊपर से यहाँ पर पत्थर ऊपर से शुरू किया डाउन नीचे होने के लिए। यहाँ पर कोई बैठा है आदमी, उसने बारी में से देखा कि वो किसी ने पत्थर फेंका और यहाँ पर कितना टाइम देखा, 0.5 सेकंड के लिए ये पत्थर यहाँ से शुरू होकर नीचे तक देखा और विंडो की जो हाइट है वो 2.45 मीटर है। तो हमें कहाँ से कहाँ से पत्थर आया था वो ढूंढना है। आप कंसिडर करो कि आप कोई फ्लैट में रहते हो और जो कपिल शर्मा में आया था ना मूवी में, यहाँ से किसी का कच्छा ऊपर से गिरा, आपने कच्छा गिरते हुए यहाँ से देखा विंडो में से और कच्छा विंडो में से ट्रैवल किया और आधे सेकंड में यहाँ से नीचे आ गया। तो आपको ढूंढना है किसका कच्छा था। तो यहाँ पर तो लगेगा Physics, बढ़िया है। ये इक्वेशन तो कॉमन है, इक्वेशन याद रख लीजिए। अगर मूवमेंट स्टोन की डाउनवर्ड है तो क्या है सर जी, एसेलरेशन पॉजिटिव आएगा जी, सही जवाब है। सो लेट सबसे पहले यहां से लेते हैं बी से ए से बी का डिस्टेंस कितना है, एच यहां से हो रहा है, सबसे हाइट ले रही है, s is equal to h और इक्वेशन लेते हैं s is equal to u plus one half A t square. Equation कैसे ढूंढना है हमने काफी बार कर लिया है तो ये रिपीट नहीं करते अभी। सबसे इनिशियल वेलोसिटी जब बॉल वहां से पड़ा था तब जीरो होनी चाहिए, सबसे स्टोन वहां से पड़ा तब जीरो होना चाहिए। अब हमें पता नहीं एसेलरेशन अब कब है, यहाँ पर एसेलरेशन कितना है वो पता नहीं, लेकिन टाइम पता है, रख दीजिए equation. So h is equal to one half g t square, इसको बोल दीजिए इक्वेशन नंबर वन। दूसरा बोलते हैं अब यहां से ए टू सी जब हुआ था तो टोटल हाइट कितनी होनी चाहिए, s plus two point four five, initial velocity zero हो गई, टोटल टाइम हो गया टी, यहां से अगर लगता है यहां से यहां तक का टी लगता है तो टोटल टाइम हो जाएगा t plus zero point five. Similar equation पर वैल्यू डाल दीजिए, s is equal to h plus two point four five, u का हो जाएगा जीरो और ए का हो जाएगा एच। अब यहां पर इसको सिंप्लीफाई करते हैं, सिंप्लीफाई करते हैं इक्वेशन, तो एक इक्वेशन यहां पर है, दूसरा इक्वेशन यहां पर है। अगर दूसरा इक्वेशन में से पहला इक्वेशन माइनस करते हैं तो क्या बचता है, यहां से यहां का माइनस करते टी स्क्वायर निकल जाएगा, सामने से एच भी निकल जाएगा, फाइनल बचता है 2.45 यहाँ पर वन ऑफ जी टी निकल गया, तो इसको अगर सिंप्लीफाई करते हैं तो क्या बचता है, t is equal to zero point two four nine five second. तो यहाँ तक, यहाँ तक का टाइम, यहाँ तक का टाइम होता है t is equal to zero point two five nine five second, time मिल गया। अब जो हाइट वाला मामला है वो आपको सॉल्व करना है। कैसे सॉल्व करोगे? T जो मिला है, T जो यहाँ पर मिला है उसको यहाँ पर इक्वेशन में रख दीजिए और h कितना आ रहा है आपका सॉल्यूशन वो जरा कमेंट में मुझे लिखिए कि मेरा सॉल्यूशन h ये वाला आया। आगे बढ़ते हैं। अब क्वेश्चन नंबर फाइव सिमिलर क्वेश्चन है देखो, और NEET 2021 में पूछा गया है, 2020 में, yes. A person sitting in the ground floor of a building notices through the window of height 1.5 meter. A ball dropped from the roof of the building crosses the window in 0.1 second. What is the velocity of the ball when it at the topmost point of the window? यहाँ से ऊपर से कुछ आया नीचे, क्या आया? बॉल। यहाँ पर नोटिस करना शुरू किया, यहाँ पर चाहिए वेलोसिटी कितनी है, डिस्टेंस है 1.5 मीटर विंडो का और टाइम लग रहा है 0.1 सेकंड। इतनी चीजें दी गई हुई है। सिमिलर क्वेश्चन है तो ज्यादा टाइम इसमें नहीं लेते हम। मूवमेंट डाउनवर्ड है मतलब ग्रेविटेशनल पॉजिटिव हो जाएगा, ग्रेविटी इसका पॉजिटिव होना चाहिए। इनिशियल वेलोसिटी u है, ऊपर से जब स्टोन शुरू होता है इनिशियल वेलोसिटी u हो जाएगी, वो तो ठीक है, बात की बात है। अब वो विंडो में से जब ट्रैवल करता है तो जो डिस्टेंस बनता है 1.5 मीटर बनता है और जो टाइम है वो 0.1 सेकंड बनता है। तो फ्रॉम बी टू सी, यहां से अगर काउंट करें यहां तक का, तो टोटल हाइट 1.5 मीटर और टाइम जो है वो 0.1 second. So S is equal to U T plus one half A T square में इक्वेशन में रख दीजिए। डिस्टेंस कितना ट्रैवल हो रहा है 1.5, यू इनिशियल वेलोसिटी यहाँ पर जो बी के पॉइंट के पास है वो मैं पता नहीं है, लेकिन कितना टाइम लगेगा 0.1। ए की वैल्यू यहाँ पर रख दीजिए, टी की वैल्यू यहाँ पर रख दीजिए और आंसर आ जाएगा आपका 14.5 मीटर पर सेकंड। यहाँ से आंसर आना चाहिए 14.5 मीटर पर सेकंड, ये वाला आंसर। NEET में और JEE में वैसे ही क्वेश्चन आते हैं। आगे बढ़ते हैं।
अब क्वेश्चन नंबर सिक्स में पूछा गया है, a ball is dropped from the top of the tower 30 metre height, 30 metre की हाइट का टावर है, वहां से बॉल ड्रॉप हुआ है। At the same instant, at the same instant a second ball, एक बॉल ऊपर से आया, दूसरा बॉल जो है वो यहां से ऊपर तक जा रहा है, यहां से ऊपर जा रहा है, upward from the ground with an initial velocity. अब इसकी initial velocity हो गई 15 मीटर पर सेकंड और ऊपर से ड्रॉप हो रहा है तो इसकी initial velocity होनी चाहिए 0 मीटर पर सेकंड, सही है। When and where do they cross, अब कहां पर वो दोनों मिलेंगे, यहां पर एग्जैक्ट क्रॉस कब हो गए वो ढूंढना है। तो चलिए एज्यूम पूरा जो बिल्डिंग दिया हुआ है वो है 30 मीटर का है और एज्यूम करते हैं ग्राउंड से ऊपर एच डिस्टेंस पर ये दोनों बॉल मिल जाएंगे, एक ही डिस्टेंस पर होंगे, तो ऊपर का डिस्टेंस हो जाएगा 30 माइनस एच, 30 माइनस एच। इक्वेशन है सारे याद रखने हैं, क्या है, let the two balls cross each other at height h from the ground after t second. So for the motion, downward motion, ऊपर का बॉल जो है वो नीचे आ रहा है तो डाउनवर्ड Motion में a is equal to g आ जाएगा। तो ऊपर के बॉल का सबसे पहले हम काउंट करते हैं, इक्वेशन आ जाएगा। डिस्टेंस वाला चाहिए हमें, यहाँ पर डिस्टेंस चाहिए तो सेकंड वाला equation s is equal to u plus one half a t square. जब ऊपर से थ्रो किया तो u कितना होना चाहिए, जीरो से शुरू करेगा, u हो जाएगा zero, acceleration is equal to positive g और टाइम, टाइम हमें नहीं पता है, टाइम नहीं पता है, टाइम नहीं पता है, कोई बात नहीं। इक्वेशन आ गया, सब वैल्यू यहां पर रख दीजिए, s is equal to thirty minus h, जो बाकी का बचा डिस्टेंस वो वाला हो गया यहाँ पर, और इसको बोल दीजिए इक्वेशन नंबर वन। सेकंड बॉल, जब ये बॉल ऊपर थ्रो करते हैं तो एसेलरेशन हो जाना चाहिए माइनस जी, नेगेटिव काउंट करना है। कितनी स्पीड से फेंका, 15 मीटर पर सेकंड से यहां से ऊपर फेंका और यहां पर कहीं पर टच हो रहा है। कितने डिस्टेंस के बाद, एच डिस्टेंस के बाद। यहां पर रखो value s is equal to h, u है 15 मीटर पर सेकंड, एसेलरेशन ऊपर की तरफ जाएगा तो माइनस दस होना चाहिए और टी हमें पता ना को पता नहीं है तो उसको इक्वेशन नंबर दे दीजिए दो।
अब इक्वेशन नंबर वन और दो, टू नंबर दोनों को अगर देखें तो दो इक्वेशन है, दो अननोन है। अगर दो इक्वेशन है, दो अननोन है तो उसमें से आंसर मिल जाना चाहिए। तो आप क्या किए, इक्वेशन नंबर वन प्लस टू करो, वन प्लस टू करोगे तो क्या होगा, यहाँ से एच निकल जाएगा, एच निकल जाएगा तो क्या बचेगा, आगे थर्टी बचेगा, पीछे का भी, पीछे का भी ये पूरा पोर्शन निकल जाएगा क्या वही है, तो सामने बच जाएगा फिफ्टीन टी। तो टाइम लगेगा, टाइम लगेगा टू सेकंड। दोनों बॉल, दोनों बॉल दो सेकंड में मिल जाएंगे। अब चाहिए हमें वेलोसिटी, क्या बोल रहा है, वेलोसिटी चाहिए, वेलोसिटी चाहिए, दोनों की वेलोसिटी चाहिए। अगर दोनों की वेलोसिटी चाहिए तो ढूंढ लेते हैं ना, दोनों की वेलोसिटी चाहिए ढूंढ लेते हैं। और हाइट कैसी, यहाँ से इक्वेशन में एच रख दीजिए वैल्यू, तो एच मिल जाएगा दस मीटर, मतलब दस मीटर यहाँ से नीचे जाएगा तब बॉल दोनों टच हो जाएंगे। अब वेलोसिटी ढूंढनी है तो क्या होगा, downward ball v is equal to u plus a t. ऊपर से बॉल शुरू कर रहा है तो इनिशियल वेलोसिटी जीरो आएगी। जब बॉल यहाँ पर क्रॉस करेगा तब वेलोसिटी v एज्यूम कर लेते हैं या तो v1 एज्यूम कर लेते हैं। एक्सेलरेशन हमें ऑलरेडी मिल चुका है, तो कितना है, gravitational force G is equal to G, तो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन डाउनवर्ड डायरेक्शन में एक्सेलरेशन पॉजिटिव होता है। तो velocity v1 20 metre पर सेकंड आता है। और जब बॉल यहां से नीचे ऊपर से फेंकते हैं तो एक्सेलरेशन हो जाता है माइनस जी। इनिशियल वेलोसिटी बताया है हमने, कितना बताया है, 15 मीटर पर सेकंड दिया गया है। तो रख दीजिए minus five metre per second, direction opposite है इसलिए यहाँ पर वैल्यू माइनस में दिखा रहा है। तो यहाँ से जब बॉल ऊपर जाता है तो माइनस फाइव आता है, माइनस फाइव आता है, डायरेक्शन उसकी अपर डायरेक्शन है। अब यहां पर पूछा है what is relative velocity. Relative velocity क्या है सर, आपने तो पढ़ाया ही नहीं, आप पढ़ लेते हैं ना क्या है रिलेटिव वेलोसिटी। चलिए देखते हैं। सपोज यहां पर एक कार है, यहां पर एक हाईवे पर कार जा रही है और उस कार की वेलोसिटी है वी ए। से फॉर एग्जांपल यहां पर जा रहा है हंड्रेड किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जा रही है कार, और दूसरी जो है कार वो थोड़ी कम स्पीड से जा रही है तो उसकी है सिक्सटी किलोमीटर पर आवर।
अगर मुझे इसकी वेलोसिटी चाहिए, रिलेटिव वेलोसिटी कार ए की चाहिए, तो उसको बोलूंगा वी ए बी। क्या होगा, जो ए की वेलोसिटी है उसमें से बी की वेलोसिटी माइनस हो जाएगी, तो क्या होगा, 100 माइनस कितना होगा, 60 होगा, तो हो जाएगा यहाँ पर 40। अब और एक एग्जाम्पल से समझते हैं, ये ठोकने ठुकाने का वाला एग्जाम है, मार देगा यहाँ पर। देखिए कार, अब सोचो यहाँ पर एक कार है, वो जा रही है यहाँ से 100 किलोमीटर पर आवर, और उसके बिल्कुल आगे एक कार है, वो जा रही है 60 किलोमीटर पर आवर। अब यहाँ से इसने कार लगाई और चलो दोनों की टक्कर हुई, तो क्या होगा, आगे वाली कार पीछे वाली कार दोनों का एक्सीडेंट हो गया। और हमें यहाँ पर चाहिए दोनों की जब एक्सीडेंट हुआ तब इफेक्टिव वेलोसिटी कितना था, तो ये 100 से आगे बढ़ रहा था, ये 60 से आगे बढ़ रहा था, तो इफेक्टिव हो जाएगी 100 माइनस 60 मतलब 40 किलोमीटर पर आवर। तो एक्सीडेंट का जो इम्पैक्ट होगा वो होगा 40 किलोमीटर का इम्पैक्ट होगा। आगे वाली जो कार है या तो पीछे वाली कार है, दोनों में 40 किलोमीटर का इम्पैक्ट होगा। मतलब कोई भी कार अगर आप चलाते हो 40 किलोमीटर पर स्पीड और किसी खंबे से ठोक देते हो तो जितना इंजर्ड होगा उतना ही इंजर्ड इसमें होगा। इसे बोलते हैं रिलेटिव वेलोसिटी। और एक एग्जाम्पल थोड़ा लेते हैं, अगर आप साइड में यहाँ पर चल रहे हो, कार चल रही है यहाँ पर, और सामने आई दूसरी कार ऑपोजिट चल रही है, इसकी स्पीड है 100, सामने की स्पीड है 60, और यहाँ पर दोनों होते हैं क्रैश। तो रिलेटिव वेलोसिटी होती है, रिलेटिव वेलोसिटी होती है 100 प्लस 60, मतलब 160 का इम्पैक्ट होता है। मतलब अब तो हम बचने की कोई पॉसिबिलिटी होती नहीं है। क्या हुआ, अगर आप 160 पर कोई कार चला रहे हो और सामने खंभे पर ठोक दो तो क्या होता है, वही होता है जो मंजूर खुदा होता है। तो ये मामला हुआ रिलेटिव वेलोसिटी का। क्या हुआ, अगर वी ए और वी बी, आप कार यहाँ से जा रहे हो आगे और कोई कार जो आपके पास है वो कम स्पीड से जा रही हो, तो क्या होगा, वो पीछे जाएंगे आपसे, ठीक है, आपकी वेलोसिटी आगे जाएंगी। तो क्या होगा, वी ए बी आपकी खुद की वेलोसिटी फर्स्ट लेटर आ जाएगा आगे, माइनस जो दूसरी कार है उसकी वेलोसिटी, मतलब आपका जो होगा स्पीड वो आगे रहेगा, पॉजिटिव रहेगा हमेशा। तो यहाँ पर यह वैल्यू पॉजिटिव आएगी और आप आपकी कार आगे बढ़ रही है। मतलब एक कार की रिलेटिव रिलेशन अगर मुझे ढूंढना है तो उसको बोलेंगे वी ए बी।
अगर मैं दूसरी कार से ढूंढ रहा हूँ, यहाँ से इस कार में बैठा हूँ, स्पीड कम है, और दूसरी जो कार है उसकी स्पीड ज़्यादा है, वो ज़्यादा कार से ज़्यादा स्पीड से आगे बढ़ रही है। मतलब यहाँ से मैं अगर बैठ के देखूंगा तो ये कार मुझे ओवरटेक कर रही है, किसको अच्छा लगता है दूसरी कार ओवरटेक कर ले। तो मुझे अगर रिलेशन चाहिए बी से तो उसको बोलेंगे वी बी ए, और रिलेटिव वेलोसिटी होगी वी बी माइनस ए, और हमारी कार पीछे की तरफ रहेगी और वो वाली सामने वाली कार आगे रहेगी। तो यह हो गया रिलेटिव वेलोसिटी। अगर हमने खतरनाक एक्सीडेंट दिखाया ना सामने दोनों अगर होता तो ये वेलोसिटी कार यहाँ पर जा रही है एक लेन में, दूसरे लेन पे हम खड़े, यहाँ पर हमारी कार है वो यहाँ पर जा रही है और सामने की लेन पर है ऑपोजिट साइड वीबी, और यहाँ से कार जा रही है यहाँ पर, ठीक है। तो दोनों की वेलोसिटी हो जाएगी वी ए, डायरेक्शन हो जाएगा माइनस माइनस प्लस, तो यहाँ पर हो जाएगा वी ए प्लस वी, मतलब 160 किलोमीटर पर आवर का एक्सीडेंट होगा। तो ये होगा हो गया फंडामेंटल रिलेटिव वेलोसिटी का। खास याद रखना है रिलेटिव वेलोसिटी में क्या होता है। तो यहाँ पर हमें चाहिए रिलेटिव वेलोसिटी, तो क्या है V one minus V two, यहाँ पर हो जाएगा प्लस हो जाएगा दोनों, तो दोनों हो जाएगा ट्वेंटी, यहाँ पर हो जाएगा minus five plus twenty five metre per hour. अच्छी है, आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन क्या बोलता है। वीडियो पॉज करके आप सॉल्व क्यों नहीं करते हो, सॉल्व करो क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या बोलता है, from the top of the tower sixty metre tall. Tower वाला तो क्वेश्चन काफी कर लिया ना हमने, हाँ 60 मीटर का टावर है यहाँ पर। A body is thrown vertically down, ऊपर से किसी को थ्रो किया बॉडी को, किसी लो बॉडी मतलब किसी बॉल ले लो यार, किसी आदमी को मत सोचो। With a velocity 10 metre per second, यहां पर जो है, अब यहां पर देखो थोड़ा ट्विस्ट हो गया, यहां से बॉल थ्रो किया, ऊपर की तरफ थ्रो किया है, कितना स्पीड से किया है, 10 metre per second. At the same time another ball, ऐसा थोड़ा था ऊपर से थ्रो किया ना, हाँ, एट द सेम टाइम दूसरा बॉल यहां से थ्रो किया वर्टिकल अपवर्ड, कितने वेलोसिटी है 20 मीटर पर सेकंड, और ऊपर से यहां से जो नीचे डाला वो 10 मीटर पर सेकंड की स्पीड से डाला नीचे हो। इससे पहले हमने एग्जाम्पल वैसा ही वाला किया था, उसमें स्पीड कितनी थी, जीरो स्पीड थी। यहाँ पर ऊपर से नीचे थ्रो कर रहा है, गुस्सा निकाल रहा है पर ना ऊपर से नीचे थ्रो कर कर। तो वही क्वेश्चन वही है, आफ्टर हाउ लॉन्ग दोनों बॉडी कब मिलेंगी, राइट, हाइट कितना होगा, वही क्वेश्चन है। तो ऊपर से नीचे का एक्सेलरेशन क्या है, ऊपर से नीचे फेंकते तो एक्सेलरेशन जी होता है, प्लस आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, यहाँ से इनिशियल वेलोसिटी जो है वो 10 है। तो जब ऊपर से बॉल यहाँ से फेंका तो उसकी velocity u is equal to 10 metre per second से फेंक रहे हैं, और वही सिमिलर हमने h एज्यूम कर लिया है यहाँ से, तो यहाँ का डिस्टेंस हो जाएगा 60 माइनस एच। डिस्टेंस यहाँ पर रख दीजिए 60 माइनस एच। इनिशियल यहाँ पर चेंज है कितना है 10 है, तो 10t हो जाएगा। एक्सेलरेशन डाउनवर्ड है तो पॉजिटिव होगा, a is equal to positive g downward direction के लिए, और हमें चाहिए यहाँ पर सॉल्यूशन। एक इक्वेशन यहाँ पर बन जाएगा 60 माइनस एच टी। अब क्या किया था दूसरे में, दूसरे में सर जी नीचे से बॉल फेंका, वही टाइम पर नीचे से बॉल फेंका तो क्या होगा, एक्सेलरेशन माइनस हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा जी। कितनी स्पीड से फेंका है यहाँ पर, 15 से नहीं फेंका है, 20 से फेंका है, तो 20 लिख दो यहाँ पर। Same equation, h distance travel करना है दोनों को मिलने के लिए, u हो जाएगा इनिशियल t, एक्सेलरेशन ऊपर जा रहा है तो माइनस हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा t। अब दो इक्वेशन मिले हैं, दो इक्वेशन मिले हैं, दोनों का टाइम तो सही लगेगा, ऊपर से नीचे और नीचे से ऊपर का दोनों का टाइम वही लगेगा। तो इक्वेशन नंबर 1 एंड 2 को इक्वेट कीजिए, 1 एंड 2, तो क्या आ जाएगा 2 सेकंड, यहाँ पर भी तो 2 सेकंड आई, तो वही टाइम आया। एच की वैल्यू यहाँ पर रख दीजिए, एच की वैल्यू रख दीजिए, एच आ जाएगा 20 मीटर, एच आ जाएगा 20 मीटर। और क्या ढूंढना है, और क्या ढूंढना है, रिलेटिव वेलोसिटी पूछा नहीं है, लेकिन वही मेथड से अगर रिलेटिव वेलोसिटी चाहिए तो यहाँ पर वही मेथड से मिल जाएगा, 30 एंड 10 वही मिल जाएगा, वैसे ही मिल जाएगा। तो आप सॉल्व कर लीजिए रिलेटिव वेलोसिटी वैसे ही। आगे बढ़ते हैं, question number 8, a balloon is rising vertically upwards with a constant velocity 10 meter per second. When it is at a height 45 meter above the ground, a stone is stopped. ओ खतरनाक चीज है यार। यहाँ पर बात की है, यहाँ पर बलून ऊपर जा रहा है, वर्टिकली ऊपर जा रहा है, वेलोसिटी उसकी, यहाँ पर बलून की वेलोसिटी कांस्टेंट बताई है, मतलब v फिक्स है।
10 मीटर पर सेकंड। अब जब बलून यहाँ पर पहुँच रहा है 45 मीटर हाइट पर, तो यहाँ से क्या हुआ, स्टोन फेंका। सी अब इनिशियल वेलोसिटी जो स्टोन की होगी वो कितनी होनी चाहिए, 10 मीटर पर सेकंड, क्योंकि स्टोन जब फेंक रहे हो आप तो उसकी आपकी जो वेलोसिटी वो थोड़ी स्टोन भी तो ले लेगा, तो स्टोन कितनी वेलोसिटी लेगा, 10 की लेगा, फिर नीचे आएगा, फिर नीचे आएगा, सही है। तो क्या ढूंढना है यहाँ पर, find the height of the balloon. अब यहाँ से बलून तो ऊपर जा ही रहा है, कंटिन्यूस स्पीडली ऊपर जा ही रहा है, बलून पहुँच जाएगा ऊपर, राइट। तो यहाँ से जब स्टोन नीचे टच होगा, स्टोन नीचे टच होगा तो मतलब टी कुछ टाइम लगेगा स्टोन, और वही टाइम टी में बलून और आगे जाएगा, तो वो ढूंढना है। बढ़िया है, बलून की वेलोसिटी है टी। अब इसको अगर ढूंढना है तो उसको आप डिवाइड भी कर सकते हो सेगमेंट में। अगर डिवाइड नहीं करना है तो यहाँ पर क्या लेना है, ऊपर इनिशियल वेलोसिटी ऑफ स्टोन की कहाँ होगी, ऊपर, यहाँ से ऊपर जाएगा तो एसेलरेशन आ जाएगा सबसे पहला नेगेटिव, नेगेटिव आ जाएगा, ठीक है। और अगर स्टोन ऊपर की तरफ है तो यहाँ पर स्पीड भी पॉजिटिव लेनी पड़ेगी, अगर स्टोन नीचे की है तो स्पीड नेगेटिव लेनी पड़ेगी। और जो डिस्टेंस कितना है यहाँ पर, डिस्टेंस है 45, वो भी नेगेटिव लेना पड़ेगा। अगेन मैं रिपीट कर देता हूँ इसको सबको। अगर डायरेक्ट पूरा ही यहाँ पर अगर बॉल बलून यहाँ से फेंका, बॉल यहाँ से जाएगा ऊपर फिर नीचे आएगा, ठीक है। यहाँ से मुझे अगर पूरा ही टाइम लेना है, पूरा ही टाइम लेना है तो मुझे कैसे सॉल्व करना है, मुझे ब्रेक नहीं करना है इसको, पूरा ही फटाफट एक ही में सॉल्व करना है। तो इससे यहाँ से बॉल ऊपर गया, u is equal to ten metre per second, और यहाँ से नीचे आता है, ठीक है। तो ये यहाँ पर क्या करना है, एक्सेलरेशन लेना है माइनस जी, अपर स्टेज है, और वेलोसिटी जो है उसको लेना है पॉजिटिव, क्योंकि अपर डायरेक्शन है इसलिए पॉजिटिव लेना है। और डिस्टेंस कितना आएगा, नेट डिस्टेंस लेना है यहाँ पर, और डिस्टेंस लेना है डाउन डायरेक्शन में डिस्टेंस आ रहा है तो इतना आएगा 45 मीटर जो है वो नेगेटिव लेना है। तो यहाँ पर अगर दो डायरेक्शन, ऊपर भी जा रहा है नीचे भी जा रहा है, तो इस केस में आपको <clears throat> वेलोसिटी की डायरेक्शन भी कंसिडर करनी पड़ेगी। अगर पूरा एक साथ कैलकुलेट करना है तो वेलोसिटी की डायरेक्शन भी कंसिडर करनी पड़ेगी। वेलोसिटी की डायरेक्शन कंसिडर नहीं करोगे तो आंसर वहां से गलत हो जाएगा।
तो S is equal to minus forty five और डायरेक्शन हमें कंसिडर करनी है यहाँ पर, अपवर्ड इज पॉजिटिव लेना है, upward is positive, downward is negative, so distance हो गया हम नेगेटिव आ जाएगा, इनिशियल वेलोसिटी पॉजिटिव आएगी। चलिए वैल्यू रखते हैं यहाँ पर minus forty five, U is equal to ten, A minus ten आ जाएगा और यहाँ से मिल जाएगा हमें टी। टी का होता है, टी का होता है वो इरेज करना पड़ेगा, रूट निकालना पड़ेगा, तो T is equal to two plus one root root answer आता है T is equal to minus two point seven और थ्री पॉइंट सेवन नेगेटिव तो पॉसिबल टाइम होता नहीं है, तो टी हो जाएगा थ्री पॉइंट सेवन। तो बलून यहाँ से जब स्टोन नीचे पड़ा तो उसने लिया थ्री पॉइंट सेवन सेकंड। अब बलून तो कांस्टेंट वेलोसिटी से ऊपर जा ही रहा है, ऊपर जा ही रहा है फोर्टी फाइव में से, तो क्या करना होगा, बलून थ्री पॉइंट सेकंड में से कितना जाएगा ऊपर, कांस्टेंट वेलोसिटी है तो v is equal to S by T, S is equal to V by T. Value रख दीजिए यहाँ पर दस, टाइम रखा है T thirty seven metre, total time लगेगा फोर्टी फाइव पर था और बाकी के जो टाइम में थर्टी सेवन आगे बढ़ा तो एटी टू मीटर आंसर आएगा, एटी टू मीटर आंसर आएगा। अब एक बार फिर से अपने आप सॉल्व भी कीजिए, इसको खुद से सॉल्व कीजिए, तभी कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन सॉल्व करते हैं। क्या लिखा है, a ball is thrown vertically downward with a velocity 20 meter second from the top of the tower. अब एक टावर यहाँ पर बना लेते हैं, ऐसा कुछ टावर है और यहाँ पर किसी ने ऊपर से बॉल नीचे थ्रो किया, तो इसकी इनिशियल वेलोसिटी दी है u is equal to twenty metre per second. फिर क्या लिखा है, इट हिट्स द ग्राउंड, अब नीचे ग्राउंड को तोड़ डाला। After some time with velocity, यहाँ पर वेलोसिटी दी हुई है v 80 metre per second. Initial velocity को u बताएंगे, जो फाइनल वेलोसिटी है उसको v बताएंगे। अब क्या चाहिए हमें यहाँ पर, हाइट चाहिए। हाइट क्या है टावर की। और दूसरी चीज़ है, जब भी कोई भी ऑब्जेक्ट डाउन डायरेक्शन में मूव होता है तो एक्सेलरेशन होता है उसका कैप जी पॉजिटिव वैल्यू, सही है। चलिए सॉल्व करते हैं। NEET का क्वेश्चन है, ट्वेंटी ट्वेंटी टू में पूछा गया था, चार ऑप्शन भी दिए हैं। ये हमें पता ही है, इसके तीन फॉर्मूलाज है, कौन कौन से यूज होंगे वो तो देख लेते हैं।
तो सबसे पहले देखते हैं v, v का फॉर्मूला हमें दिया हुआ है, बिल्कुल। U का, u भी तो दिया हुआ है, वाह। A यस डेफिनेटली g, यहां से मिल जाएगा टाइम। क्या हमें टाइम चाहिए? हमें चाहिए हाइट, टाइम नहीं चाहिए, जाने दो इस फॉर्मूला को, नहीं चाहिए। तो दूसरा देखते हैं हाइट के तो दो है यहाँ पर, एस, एस मतलब height, S is equal to H, S ढूंढना है, इनिशियल वेलोसिटी यस दी हुई है, टाइम नहीं दिया हुआ है, टाइम नहीं दिया हुआ है। ए डेफिनेटली जी हो जाएगा, टाइम यहाँ पर भी नहीं है, दो अननोन यहाँ पर होंगे तो इक्वेशन भी काम नहीं लगेगा अभी। लास्ट वाला देखते हैं, v square, v final velocity yes है, इनिशियल वेलोसिटी क्या है, है क्या एसेलरेशन है, बिल्कुल है। ओ फाइनल इक्वेशन हमें मिल गया, कौन सा आएगा इक्वेशन, तीसरा वाला इक्वेशन। सो इनिशियल वेलोसिटी दी है 20 मीटर पर सेकंड और फाइनल दी है 80 मीटर पर सेकंड, बढ़िया है। तो यहाँ पर वैल्यू रखो, v की 80, u की रख दीजिए 20 और a की आ जाएगी 20। S बाकी है उसमें तो s ढूंढ लो यार, क्या है 300 मीटर टावर की हाइट मुझे मिल गई है 300 मीटर और आंसर है सी, सही जवाब। और एक क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 10 क्या है, अ स्टोन, अब पत्थरबाजी ज्यादा हो रही है लगता है। A stone drop into a well is hard to strike the water in 4 second. अब एक कुआं यहाँ पर है और ऊपर से पत्थर किसी ने फेंका, तो पत्थर नीचे गिरते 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 यहाँ आया और पानी में गिरा, और यहाँ पर पानी में गिरते ही कुछ साउंड की आवाज आई। साउंड हुआ पानी का, पानी का साउंड ऊपर होते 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 यहाँ पर आया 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 रिटर्न में, और यहाँ पर हमने साउंड सुना। ये तो डाउनवर्ड मूवमेंट हो गई, ये वाली अपवर्ड मूवमेंट हुई। अच्छा है, अच्छा है। तो क्या हुआ, अब एक टोटल टाइम जो लगा, यहाँ से एज्यूम कर लेते हैं इसका टी वन, इसका एज्यूम कर लेते हैं टी टू, तो टोटल जो ट्रैवल हुआ, पत्थर नीचे गया और साउंड ऊपर आया, उसका टोटल टाइम लगा 4 सेकंड। अब आप कुआं, कुएं का कितनी हाइट है वो ढूंढ लो, डेप्थ कितनी है वो ढूंढनी है, और साउंड की वेलोसिटी दी है is equal to three three five metre per second. इतनी चीजें दी हुई है, अच्छी बात है। सो डाउनवर्ड मूवमेंट के लिए a is equal to G आ जाएगा और अपवर्ड मूवमेंट के लिए a is equal to g और माइनस जी आ जाएगा। सही है, एज्यूम कर लिया हमने टी वन स्टोन के लिए टाइम लग रहा है, टी टू जो लग रहा है वो साउंड के लिए टाइम लग रहा है, and T one plus T two is equal to four, इतना तो बिल्कुल दिया गया है। अभी डाउनवर्ड मूवमेंट के लिए एक्सेलरेशन जी पॉजिटिव हो जाएगा और हमें चाहिए distance, S is equal to ऊपर से जब पत्थर यहाँ फेंका तो उसकी वेलोसिटी थी जीरो, तो इनिशियल आ जाएगा जीरो। ए कितना है, ए कितना है, ए जी है सर जी, सही है। सारे वैल्यू रखो, S is equal to five T square, S is equal to five T square. एक बार फिर से देख लेते हैं क्या हुआ था। A stone dropped into a wall, तो यहां से हम ड्रॉ फिर से कर लेते हैं। यहां पर नीचे पानी है, ऊपर से अब स्टोन नीचे की तरफ आया और एस डिस्टेंस या तो उसको एच भी बोल सकते हैं, एच डिस्टेंस ट्रैवल किया तो यहाँ पर पानी के ऊपर स्ट्राइक हुआ, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे ही पानी के ऊपर स्ट्राइक होता है तो उसका साउंड जनरेट होता है और साउंड ऊपर की तरफ बढ़ता है और यहाँ पर हमें सुनाई देता है। अब जो स्टोन था उसका टाइम जो लगा नीचे आने का टी वन और साउंड का टाइम ऊपर आने का टोटल टी टू। और यहाँ पर हमें पता है T one plus T two क्या है, वो है फोर सेकंड, उतना पता है। अब यहाँ से हमने पहले देख लिया कि ऊपर से स्टोन नीचे डाला तो उसने डिस्टेंस ट्रैवल किया एस, ठीक है। स्टोन की initial velocity u is equal to zero था, उसकी कुछ भी वेलोसिटी नहीं थी, तो वहां से नीचे तक आया। अब डिस्टेंस चाहिए तो इक्वेशन है हमारा यहाँ पर दूसरा, s is equal to U T plus one half A T square. Initial यहाँ पर जीरो है, बॉडी नीचे आती है तो ए हमेशा जी बन जाता है, ग्रेविटेशनल, और पॉजिटिव रहेगा। वैल्यू रख देते हैं यहाँ पर कितना बन जाता है, फाइव टी वन स्क्वायर। अब बारी है साउंड की। अब जब साउंड आगे बढ़ता है तो वो कांस्टेंट वेलोसिटी से बढ़ता है। तो कांस्टेंट वेलोसिटी के क्या फॉर्मूला है, V is equal to distance divided by time. तो डिस्टेंस तो वही ट्रैवल करेगा, जितना वो नीचे गया था उतना ही ऊपर है, तो हो जाएगा यहाँ पर S divided by time T two. अब S की वैल्यू तो ऑलरेडी हमें पता है, S is equal to five T one square. और टी टू क्या है, यहाँ है, देखो यहाँ, यहाँ से आ जाएगा टी टू। दोनों वैल्यू यहाँ पर रखते हैं तो इक्वेशन बनता है 335 in bracket four minus T one is equal to five T one square. और इसको इक्वेशन को सिंप्लीफाई करते हैं तो बनता है T one square plus sixty seven T one minus two hundred sixty eight is equal to zero. अब हमें ड्राइंग की ज़रूरत नहीं है। सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे, रूट का इक्वेशन है, ये इक्वेशन याद रखना है, माइनस बी प्लस और minus under root B square minus four A C divided by two A. यहाँ पर A is equal to one, B is equal to sixty seven and C is equal to minus two hundred sixty eight. Value यहाँ पर रख दीजिए, खतरनाक सा बड़ा सा लंबा सा आंसर आया है। क्या है, दो आंसर आते हैं यहाँ पर, t is equal to three point eight second and t is equal to minus seventy second, जो माइनस वाला पॉसिबल नहीं है, तो T one is equal to three point eight second, three one is equal to three point eight second. और साउंड के लिए टाइम लगेगा तो उसमें से माइनस कर दीजिए, जीरो पॉइंट टू सेकंड लगेगा साउंड के लिए टाइम। अब मुझे चाहिए यहाँ पर क्या चाहिए, डेप्थ चाहिए, इक्वेशन ऑलरेडी है, टी वन की वैल्यू मिल चुकी है यहाँ पर, मुझे वैल्यू रख दीजिए, आंसर आता है सेवेंटी टू पॉइंट टू मीटर, सही है। अब है क्वेश्चन नंबर इलेवन, NEET का क्वेश्चन है ट्वेंटी नाइनटीन का। A person standing on the floor of an elevator. अब एलिवेटर में यहाँ पर डब्बा बना लेते हैं एलिवेटर का, यहाँ पर कोई पर्सन खड़ा है, तो फिर क्या लिखा है, a person standing on the floor of an elevator drops a coin. अगर उसके पॉकेट में से कॉइन गिरा, नीचे पड़ा, क्या है, the coin reaches the floor at time T one if elevator is in the rest, मतलब एलिवेटर रेस्ट पे है तो टी वन लगता है, अगर एलिवेटर मूव करता है तो लग रहा है टी टू। वाह, अच्छी बात है। The which of the following option is correct, NEET 2019। T one can be less than T two और T one can be greater than T two depending upon whether lift is, lift ऊपर जा रही है नीचे जा रही है उसके ऊपर। ये पहला आंसर ही डायरेक्ट मोस्टली सिलेक्ट कर लेते हैं, लेकिन चेक करना पड़ेगा। T one less than T two, T one greater than T two, और दोनों इक्वल ही हो गए। अरे पता नहीं सर जी, देखते हैं।
यूनिवर्सल ये तीन फॉर्मूला याद रखने हैं, राइट। स्टेशनरी में क्या होगा? स्टेशनरी में क्या होगा? अगर खड़ी है तो क्या होगा? खड़ी है तो क्या होगा? इनिशियल जीरो हो जाएगा, खड़ी है तो एसेलरेशन, कॉइन का एसेलरेशन क्या होगा? नीचे जा रहा है कॉइन, मतलब जी पॉजिटिव, राइट। ये कॉइन की बात हो रही है, कॉइन है, लिफ्ट खड़ी है, कॉइन शुरू करेगा, वेलोसिटी मतलब u is equal to zero से शुरू करेगा और acceleration a is equal to g नीचे जाएगा और लिफ्ट के फ्लोर तक पड़ेगा। तो उस डिस्टेंस s कितना होगा? One half G T square. अगर ये लिफ्ट खड़ी हुई है, स्टेशनरी वाली बात हो गई। अब उसके बाद लेते हैं तो t क्या होगा, यहाँ पर फॉर्मूला हम डिराइव कर सकते हैं, t is equal to s by g, t is equal to under root s by g, g is gravitational हो गया। सो क्या हुआ, t is directly proportional one by g root g root g. अब लिफ्ट जब नीचे आ रही है, खास याद रखना है फॉर्मूला बहुत काम लगेगा। लिफ्ट जब नीचे आ रही है तो ऑब्जेक्ट का जो ग्रेविटी है g प्लस एसेलरेशन, वो बेनिफिट रहेगा यहाँ पर, यहाँ पर बेनिफिट रहेगा। ऑब्जेक्ट जब नीचे आता है कोई भी ऑब्जेक्ट, तो उसमें एसेलरेशन प्लस उसका ग्रेविटी आ जाएगा। ये क्या है? एसेलरेशन ऑफ लिफ्ट। एज्यूम करिए आपका लिफ्ट है वो ए एसेलरेशन से नीचे आ रहा है, तो उसमें क्या होगा, अगर नीचे के साइड आता है तो उसको जी भी डाउनवर्ड साइड फोर्स करेगा, तो मतलब ए प्लस जी उसकी कंबाइंड इफेक्ट होगी। और अगर लिफ्ट ऊपर जा रही है, लिफ्ट ऊपर जा रहा है तो उसमें क्या होगा, जी नेगेटिव आ जाएगा। एसेलरेशन जो भी है ऊपर जाने के लिए उसका जी नेगेटिव आ जाएगा। कि लिफ्ट का तो फिक्स एसेलरेशन होगा ना, ये सिर्फ अंडर Motion Gravity का सिर्फ मामला नहीं है। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर क्या होगा, so when moving down it become g plus a and moving up g is equal to g minus a. So as elevator is moving uniformly, अगर एलिवेटर यूनिफॉर्म करता है Motion अपवर्ड, तो यहाँ पर जो ए का मामला होता है, ए, ए का मामला होता है वो जीरो हो गया ना। अब यूनिफॉर्म वेलोसिटी है उसकी, तो एसेलरेशन कहाँ से आएगा? एसेलरेशन क्या है? Change in velocity, change in velocity per unit time. यहाँ पर वेलोसिटी चेंज ही नहीं हो रही है तो आगे की टर्म ही निकल जाएगी, यहाँ पर एसेलरेशन आएगा ही नहीं, एसेलरेशन का इफेक्ट नहीं आएगा, मतलब यहाँ पर सामने आ जाएगा सिर्फ जी। तो इक्वेशन में कुछ भी फर्क नहीं पड़ रहा है, इक्वेशन में चेंज नहीं हो रहा है, तो यहाँ पर बनेगा T one is equal to T two. खास ए याद रखना है, T one is T two correct answer है, क्योंकि यहाँ पर एसेलरेशन यूनिफॉर्म अगर होता है, एसेलरेशन यूनिफॉर्म है मतलब वो जीरो हुआ, तो उसकी कोई असर यहाँ पर नहीं आनी चाहिए।
Question number 12, a stone falls freely under gravity. अरे इसकी सिक्का गिरा ऊपर से, 10 रुपये का रखते, नीचे गिरा। इट कवर्स डिस्टेंस, अब एच वन डिस्टेंस कवर कर रहा है in the first 5 second, H two distance कर रहा है 5 प्लस 5 मतलब 10 सेकंड, और एच थ्री डिस्टेंस कवर कर रहा है कितनी सेकंड में, प्लस 5 15 सेकंड में, सही है। सो रिलेशन ढूंढना है H one H two H three का। NEET 2013, H one is equal to two H two three H two, ये वाला इक्वेशन ढूंढना है, ढूंढ लेते हैं। चलिए ये वाला इक्वेशन यहाँ पर आया। अब हाइट है तो हाइट का ही लेंगे हम। फर्स्ट के लिए एस वन या तो एच वन भी लिख सकते हैं, S is equal to U T plus one half A T square. शुरू करता है जब सिक्का तब उसकी वेलोसिटी 0 है और यहाँ पर पहुंच रहा है फर्स्ट। सो एस वन और you can say H one U is equal to 0 plus, अगर नीचे बढ़ता है तो एक्सेलरेशन होता है इसका पॉजिटिव जी, यहाँ पर रख दीजिए 10, और सबसे पहले डिस्टेंस ट्रैवल करता है 5 सेकंड में। एच वन तो मिल गया, हाँ एच वन तो मिल गया, एच वन तो मिल गया, यहाँ से ही मिल गया ना। हाँ, अब चाहिए हमें यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना हो रहा है, तो इसको बोलेंगे एस टू। अगेन स्पीड कहाँ से ऊपर से शुरू हो रहा है, 0 से शुरू हो रहा है, स्पीड हो रहा है 0 से शुरू। डिस्टेंस ट्रैवल किया है five plus five plus five ten second, तो यहाँ पर 0 आ गया, वन हाफ ग्रेविटेशनल का 10 और यहाँ पर आ जाएगा 10 power 2। S two is equal to one half hundred ten hundred. अब यहाँ से जो डिस्टेंस है एस टू, लेकिन हमें तो चाहिए यहाँ पर एच टू, ए वाला डिस्टेंस चाहिए, वही तो बोला है ना, right. It covers distance H one, फिर उसके बाद एच टू डिस्टेंस कवर किया, उसके बाद एच थ्री। तो एच टू चाहिए तो क्या होगा, एस टू में से एस वन माइनस करना पड़ेगा। H two is equal to S one और you can say S two, S two minus S one, उतना करना पड़ेगा। ऊपर में से नीचे माइनस करते हैं तो आगे वाली टर्म तो वही है, तो उसको चेंज मत करो, मत छेड़ो। लास्ट की 100 माइनस 25 उतना ही करना है, तो नेट डिस्टेंस हो जाएगा 27। अब यहाँ से लेते हैं डिस्टेंस थर्ड नंबर का, S three, S three, S three. Again शुरू होता है टाइम उसका 0 से, आपका समय शुरू होता है 0 से, तो ये 0 हो गया। जी में कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, डिस्टेंस टोटल ट्रैवल किया 15 सेकंड में, तो 15 सेकंड यहाँ पर आ गया। S three is equal to यहाँ पर रख दीजिए 225, 225। अब क्या करें, एस से तो ऊपर से डिस्टेंस है, हमें तो चाहिए इतना डिस्टेंस चाहिए, एच थ्री चाहिए, एस टू में से माइनस कर दो और क्या, H three is equal to S three minus S two is equal to H three. कितना आता है, कितना आता है यहाँ से two hundred twenty five minus hundred, तो यहाँ से आता है H three one by two ten one hundred twenty five. अब हमें यहाँ पर एच वन मिल गया है, एच टू भी मिल गया है, एच वन मिल गया है, एच टू भी मिल गया है और एच थ्री हम ऐसे भी लिख सकते हैं H one H two H three. आगे की जो टर्म है ये सब कैंसिल हो जाएगी क्योंकि वो कॉमन है। तो कितना आया ट्वेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव और one hundred twenty five. Twenty five से डिवाइड कर दो, यहाँ से twenty divide one three five, one three five, one three five equal ratio है, और इसको करो तो क्या बनता है H one divided by one is equal to H two by three is equal to H three by five. तो आंसर दिख रहा है, आंसर दिख रहा है, आंसर दिख रहा है, ये रहा आंसर, यहाँ पर है आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं क्या लिखा है। From a building two balls A and B are thrown such that A is thrown vertically upward and B vertically downward. यहाँ पर कहीं पर बिल्डिंग एक बना लेते हैं अपना, और यहाँ से स्टोन जो एक तो ऊपर फेंका और दूसरा जो स्टोन है वो नीचे फेंका। ऊपर वाला स्टोन का नाम है ए, नीचे वाले स्टोन का नाम है बी, सही है। फिर क्या लिखा है, both with the same velocity, velocity दोनों को इक्वल दी है, मतलब इसकी velocity U A initial velocity और नीचे वाले स्टोन की velocity you B count करेगा तो U A is equal to U B is equal to U लिख दो ना, सही है। अब यहां से बॉल जो थ्रो किया है उससे आगे पूछते हैं कि if V one and V A and V B are their respective velocities on reaching the ground, और रिलेशन दिए है V B greater than V A, V B equal to V A, V A greater than V B, और किसके ऊपर डिपेंड करती है, मासेस पर डिपेंड करती है। अब इक्वेशन में मासेस कहाँ आते हैं, तो मास का तो सवाल ही नहीं आता है। तो यहाँ पर जो ए स्टोन है ऊपर जाएगा, फिर नीचे आएगा, फिर नीचे आएगा और सम वेलोसिटी मिलेगी इसको समथिंग लाइक वी ए, और दूसरा स्टोन है तो डायरेक्ट आ जाएगा, यहाँ से मिलेगी उसको वी बी।
क्या होना चाहिए, चलते देखते हैं। अब v is equal to u plus a t, s is equal to u t plus one of a t square, v square minus u square is equal to two s. अब यूनिवर्सल फॉर्मूला है, याद रखना है, अगर ए याद नहीं रहा तो बात वहां से खत्म हो जाती है। शुरू करते हैं। सबसे पहले जो लेते हैं वो लेते हैं यू ए का मामला। यू ए यहां से ऊपर उठा और नीचे गया, इनिशियल वेलोसिटी है यू ए और फाइनल आ जाएगी वी ए, इसके बीच में ट्रैवल किया। इससे पहले भी हम सीख चुके हैं कि जब कोई भी चीज़ ऊपर उठती है तो उसको नीचे खींचने वाले बहुत लोग होते हैं, तो ये चीज़ भी ऊपर जा रही है तो उसको कौन खींचेगा, नेचर खींचेगा, Gravity, तो Gravity हो जाएगी माइनस। दूसरा यहाँ पर होगा, जब हम पूरा कैलकुलेट कर रहे हैं, ऊपर जाएगा फिर नीचे आएगा, तो इस केस में हमें डिस्टेंस का भी पॉजिटिव नेगेटिव लेना है। तो क्या है डिस्टेंस, माइनस एच का डिस्टेंस है, तो हाइट हो जाएगी माइनस एच, बिल्डिंग की हाइट हो जाएगी माइनस एच। वैल्यू रख दो, चलो यहाँ पर क्या होना चाहिए, v square minus two a s is equal to two a. अब v का तो पता है हमें, फाइनल वेलोसिटी उसकी we to square आता है, यू ए और u b is equal to u, तो यहाँ पर आ जाएगा यू। ऊपर की तरफ उठ रहा है, Gravity उसको नीचे खींचेगी, ऊपर उठने ही नहीं देगा आपको, तो यहाँ पर आ जाएगा माइनस जी और हाइट हो जाएगी माइनस एच, क्योंकि ऊपर से नीचे तक का मामला अगर लेना है तो पूरा काउंट करना पड़ेगा और माइनस आ जाएगा। तो क्या होगा, V A is equal to U square plus two G H. ये तो इक्वेशन आ गया वन का ए के लिए। अब काउंट करते यहाँ पर जो पत्थर है हमारा, पत्थर सीधा ही नीचे डाला, कौन सी वेलोसिटी के साथ, यू ए के साथ नीचे थ्रो किया, नीचे गया नीचे गया नीचे गया नीचे भट्टो नीचे गड्ढा कर दिया, कितना जोर से डालोगे, v हो जाएगा b, v हो जाएगा b, सही है। फिर से इक्वेशन में यहाँ पर डालो, फिर से इक्वेशन में यहाँ पर डालो, सिमिलर इक्वेशन यहाँ पर है, v square minus u square is to s, final v b, v b और यू आ जाएगा फाइनल इनिशियल वेलोसिटी। अब g कौन सा है, अगर अब नीचे जा रहा है तो g Gravity खींचेगा, अब नीचे जाएगा तो अंदर खींचता ही जाएगा आपको। और हाइट नीचे वाला आएगा तो हाइट का एक ही सिंगल डायरेक्शन है, यहाँ पर आया, यहाँ पर एक सिंगल डायरेक्शन का आता है, तो आपको पॉजिटिव नेगेटिव की टेंशन नहीं लेनी है, हाइट एंड वेलोसिटी दोनों में। वैल्यू रखते क्या होता है, V B is equal to U square two G H. अब इक्वेशन देखो यहाँ पर क्या बन रहा है, इक्वेशन देखो यहाँ पर है वी ए वन, ये है वी टू, अब दोनों तो इक्वल हो गए, तो V A is equal to V B, दोनों इक्वल हो रहे हैं। डायरेक्ट इसको कप्पा मत लगाना।
इसका आंसर ढूंढो और लिखो। क्वेश्चन नंबर 14 क्या बोल रहा है? A ball is released from rest from the top of the tower of height h meter. Tower दिया है यहां से, h मीटर का टावर है। बॉल इज रिलीज, यहां से बॉल नीचे आया। इट टेक्स टी सेकंड, यहां से नीचे गिरने के लिए टी सेकंड, ऊपर से यहां तक नीचे गिरा तो कितना टाइम लगा इसे? टी सेकंड टाइम लगा। To reach the ground, what was the height of the ball of the ground in the t by three second. O t by three second अगर यहाँ से काउंट करते हैं तो टी बाई थ्री सेकंड के बाद कितना कितना यहाँ से ऊपर जाएगा, यहाँ पर कितना हाइट होना चाहिए। ओरिजिनल हाइट के by nine, seven h by nine, eight h by nine और seventeen h by nine. J double E two thousand two में क्वेश्चन आया था, बढ़िया है। यूनिवर्सल इक्वेशन उठा लेते हैं हमारा, v is equal to u plus a t, s is equal to u t plus one half a t square, जो इक्वेशन है, ठीक है। आप आगे बढ़ते हैं। क्या दिया है यहाँ पर? S is equal to h, initial velocity यहाँ से स्टोर करते हैं तो initial velocity u is equal to zero आ जाएगा और पूरी टाइम टी। पहले का कैलकुलेट करते हैं, अगर नीचे बॉडी नीचे बॉडी जा रहा है तो प्लस जी आ जाएगा, तो पहले इसका ही काउंट कर लेते हैं। एस दिया हुआ है, s is equal to h, initial velocity नहीं है तो जीरो, यहाँ पर जी आ जाएगा, टी यहाँ से मुझे टी स्क्वायर मिल जाएगा। इसको बोलिए इक्वेशन वन। टाइम, पूरा टाइम कितना लग रहा है, t square is equal to two h by g, उसको रूट भी कर सकते हैं। अब दूसरी बारी आई, अब मैं बोलूंगा इसको एच थ्री, एच थ्री, इसको एच प्राइम एज्यूम कर लेते हैं, यहाँ से ऊपर का एच प्राइम एज्यूम कर लेते हैं यहाँ से। तो u is equal to zero से स्टार्ट कर रहा है तो u is equal to यहाँ पर जीरो आ जाएगा। फिर क्या है, वन ऑफ जी पॉजिटिव आ जाएगा तो वन ऑफ जी, टाइम लग रहा है टी बाई थ्री, टाइम लग रहा है टी बाई थ्री, सही है। एच मिल गया हमें, एच मिल गया यहाँ पर वन बाय एटीन, क्योंकि टी है, यहाँ से तीन अंदर से बाहर ले लो, तीन मल्टीप्लाई बाय तीन हो गया नाइन, मल्टीप्लाई बाय टू यहाँ पर हो गया एटीन, सही है, सही है। अब क्या करोगे, अब क्या करोगे, तो यहाँ पर हो गया, यहाँ पर एटीन मिल गया, सही है। अब ये क्या था, ये तो था टी, ये तो था टी, ये तो था टी।
स्क्वायर। अब टी स्क्वायर कहाँ है? टी स्क्वायर सर यहाँ पर तो है वैल्यू, टी स्क्वायर की वैल्यू यहाँ से उठाकर यहाँ पर डाल दो। So h prime is equal to h by nine, h prime is equal to h by nine, answer आ गया। लेकिन गलत है, आंसर यहाँ से मिला है ऊपर का, हमें चाहिए नीचे का आंसर। तो क्या होगा, h माइनस एच प्राइम, तो नीचे का आ जाएगा, हो जाएगा eight h by nine, eight h by nine, वहां से आंसर मिल जाएगा। So thank you very much for watching. देखते रहिए Physics Ka Doctor. मेरा नाम है डॉक्टर घनश्याम तेजानी।